ओम शांति। बाबा के मधुर महावाक्य सुनते हैं जो हम आत्माओं के लिए एक संजीवनी है। आज छह मार्च के बाबा के मधुर महावाक्य हैं। मुरली का सार है, मीठे बच्चे तुम्हारी अब वानप्रस्थ अवस्था है। क्यों? तुम्हें वाणी से परे घर जाना है। देखो दुनिया में वानप्रस्थ समझते हैं जो लोग बूढ़े हो गए तो कहते हैं अब ये वानप्रस्थी है, और समझते हैं ये कोई काम का ही नहीं है। लेकिन भगवान की कमाल देखो, वो कहता है बच्चे बूढ़े जवान सब वानप्रस्थी हैं। और वानप्रस्थी का मतलब क्या बताया? वाणी से परे, क्योंकि हमारा घर परमधाम, वहाँ कोई आवाज़ नहीं है। तुम्हें वाणी से परे घर जाना है, इसलिए याद में रहकर पावन बनो। प्रश्न, ऊंची मंजिल पर पहुंचने के लिए किस बात की संभाल जरूर रखनी है? बाबा का ये ज्ञान बहुत ऊंचा है, लक्ष्य भी बहुत ऊंचा है, तो पुरुषार्थ भी गहरा है। तो पुरुषार्थ में क्या गहराई चाहिए? आंखों की संभाल करो, यही बहुत धोखेबाज हैं। क्रिमिनल आंखें बहुत नुकसान करती हैं, इसलिए जितना हो सके अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। भाई भाई की दृष्टि का अभ्यास करो। सवेरे सवेरे उठ एकांत में बैठ अपने आप से बातें करो। भगवान का हुक्म है, मीठे बच्चे काम महाशत्रु से खबरदार रहो। आजकल की दुनिया की समस्या यही है, जहां आप देखो इतने रेप केसेस और इतना ये सब मर्डर हो रहे हैं, उनका कारण क्या है? तो बाबा आकर के हम बच्चों को एकदम गहराई से ऊपर उठाते। आज बाबा ने कहा, मीठे मीठे रूहानी बच्चे ये तो समझ गए हैं, क्योंकि यहाँ समझने वाले ही आ सकते हैं। ये तो भगवान पढ़ाते हैं, भगवान की भी पहचान चाहिए। नाम कितना बड़ा है भगवान, फिर कहते हैं नाम रूप से न्यारा, अब है भी जैसे प्रैक्टिकल में न्यारा। इतनी छोटी बिंदी है, कहते भी हैं आत्मा स्टार है, जैसे वह सितारे छोटे तो नहीं हैं, ये आत्मा स्टार तो सच सच छोटी है। बाप भी बिंदी है, बाप तो सदा पवित्र है, उनकी महिमा भी है ज्ञान का सागर, शांति का सागर। मुख्य बात है पावन बनने की। पावन बनने लिए पतित पावन को बुलाते हैं, तो जरूर पावन बनना पड़े ना।
इसमें मूंझना नहीं है। जो कुछ पास्ट हुआ, विघ्न आदि पड़े, नई बात नहीं है। और सत्संगों में ये बातें नहीं होती हैं, कोई भी हंगामा नहीं होता। यहाँ हंगामा खास इस बात पर ही होता है। कौन सी बात? पवित्रता की बात। यहाँ प्रैक्टिकल जीवन है। अन्य सत्संगों में जाओ, कथा सुनो, वहाँ तो कई प्रकार के लोग आपस में मिलते रहते हैं, कई रिश्ते बनते रहते हैं। लेकिन यहाँ तो बाबा आके कहते हैं बच्चे तुम पहली बात है पवित्र बनो। इसलिए हंगामा खास इस बात पर ही होता है। बाबा कहते हैं मैं आता भी वानप्रस्थ अवस्था में हूँ। वानप्रस्थ अवस्था का कायदा भी यहाँ से ही शुरू होता है। वाणी से परे जाने के लिए क्या करो? बाप को याद कर पवित्र बनना है। पवित्र बनने का तरीका तो एक ही है। बाबा ने आज कहा कि सारी पतित दुनिया को बदली होना है। सतयुग से कलयुग तक ये ड्रामा का चक्कर है। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है और पावन भी जरूर बनना है, तब ही तुम शांति धाम सुख धाम में जा सकेंगे। गायन भी है गति सदगति दाता एक ही है। बाप तो जानते हैं हंगामा होगा जरूर, ना जाने तो युक्तियां क्यों रचे कि चिट्ठी ले आओ कि हमको ज्ञान अमृत पीने जाना है। ये आप सबने समझा क्या रेफरेंस है? जब विद्यालय की स्थापना हुई सिंध हैदराबाद में, फिर बहुत सी माताएं बहनें आने लगी, कई घरों में विरोध शुरू हो गया। अब बाबा ने कहा जो भी इस सत्संग में आएगा वो अपने घर में जो भी है, जी किसी के माँ बाप हैं, किसी का पति है, किसी का भाई है, जो भी रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, उससे आप परमिशन लेटर लेके आओ कि हमारे घर की ये बेटी, ये बहू, ये स्त्री बाबा के पास ज्ञान अमृत पीने जाते हैं। तो बाबा ने कहा ये युक्ति इसीलिए रची गई, हमको ज्ञान अमृत पीने जाना है। जानते हैं ये झगड़ा होने की भी ड्रामा में नूंद है। आश्चर्यवत अच्छी तरह पहचान कर ज्ञान लेते, औरों को भी ज्ञान देते। अब ये फिर दूसरी बात, बाबा के बच्चे बनते हैं, ज्ञान सुनते हैं, हैरान, अरे इतना अच्छा ज्ञान, अरे इतनी ऊंची बात, हमने तो कभी सोचा नहीं था। औरों को भी ज्ञान देते, फिर औरों को भी ले आते हैं। फिर भी ओहो माया, उन्हों को तुम अपनी तरफ खींच लेती हो, इस भावी को कोई टाल नहीं सकता।
कई बाबा का बनने के बाद भी, लंबे समय तक ज्ञान सुनने के बाद भी, कोई ना कोई अपने उल्टे संस्कार के कारण, नेगेटिव थॉट के कारण फिर बाबा का ज्ञान छोड़ देते। कोई ना कोई अंदर में ऐसे संकल्प आते, छोड़ने का कारण कोई दूसरा नहीं होता, लेकिन अपने संस्कार, अपनी सोच। बाबा कहते बच्चे ये बहुत ऊंची पढ़ाई है, आंखें ऐसी धोखेबाज हैं, बात मत पूछो। सतयुग में ऐसी बातें नहीं होती। बाप कहते हैं कल तुमको राजभाग देकर गए थे, सब कुछ गवा दिया है। बेहद का बाप कहते हैं मैं तुमको कितना धन देकर गया, कितना तुमको लायक विश्व का मालिक बनाया। अब ड्रामा अनुसार तुम्हारा क्या हाल हो गया है। तुम वही मेरे बच्चे हो ना। हुँ? बाबा हमें रिमाइंडर दे रहे हैं। कौन सी बात रिमाइंड करा रहे हैं कि बच्चे तुम वही बच्चे हो ना। हुँ? एक वो उस दुनिया में गीत भी है जिसके ऊपर बाबा समझाते हैं, जिन्हें भूले थे हम वही बच्चे हैं तुम्हारे। तो हम बाबा के बच्चे हैं, बाबा के बच्चे थे, पर बीच में हम भूल गए। अब फिर बाबा हमें रिमाइंड कराते हैं, बच्चे तुम तो वही बच्चे हो जिन्होंने मेरे से वर्षा लिया, तुम वही बच्चे हो जो कल्प कल्प मुझे आकर मिलते हो, कल्प कल्प अपना वर्षा लेते हो। हर एक भाई बहन अपने दिल से पूछे, क्या मुझे ये फील होता है कि मेरा बाबा ये वही बाबा है? कोई नई बात नहीं है। कईयों को आते ही झट से लगेगा अरे ये तो मेरा ही परिवार है, मेरा ही बाबा है, हाँ यही तो ज्ञान है। और कईयों को समझने में टाइम लगता है। तो बाबा ने कहा तुम वही मेरे बच्चे हो ना। बाबा ने तो बहुत बार बोला है, ये भी तुम लिखते रहो कि पांच हजार वर्ष पहले भी हूबहू ऐसे म्यूजियम खोला था, भारत में देवी देवता धर्म की स्थापना करने। हमारे सेंटर्स, म्यूजियम, क्लासेस, कांटेक्ट करने का कारण क्या है? कितनी बड़ी बात बाबा हमें बताते हैं। हमारा लक्ष्य ये नहीं है कि ये हमारा एक धर्म है, इसमें हमारे संख्या बढ़े ना।
बाबा ने क्या कहा? तुम बच्चे क्यों ज्ञान सुनाते हो दूसरों को? हर एक को ये स्मृति दिलाते हैं कि हम वही देवी देवता घराने की आत्माएं हैं। अब फिर भगवान हमें देवी देवता घराने की आत्मा बना रहा है। अब सतयुग आने वाला है, तो अब सतयुग में चलने की तैयारी करो। आप किसी भी सत्संग में जाएंगे ना, कोई ये नहीं कहेगा कि सतयुग आ रहा है उसकी तैयारी करो। भगवान जब स्वयं आते हैं वही आकर कहते हैं बच्चे अब तो सतयुग आया कि आया। वर्तमान में सबको क्या लग रहा है, दुनिया में परिवर्तन आ रहा है, जबरदस्त परिवर्तन आएगा, तो अब हमें जरा भी अलबेलापन नहीं करना है। एकदम क्लियर लिखो तो आकर समझे, बाप का वर्षा है ही। बाप का वर्षा कौन सा है? केवल सुख शांति नहीं है, एक मकान दे दो, धन दौलत दे दो, नहीं। बाप का वर्षा है ही स्वर्ग की बादशाही। बाप बाबा बच्चों को समझाते तो बहुत है, फिर बाहर जाने से बेसमझ बन पड़ते हैं। आश्चर्यवत सुनंती कथंती ज्ञान देवंती, ओहो मम माया, वैसे का वैसा बन जाते हैं और ही बदतर। काम विकार में फंसे और ये गिरे। इस ज्ञान को छोड़ने का कारण क्या है? अपनी पवित्रता को सदा के लिए कायम नहीं रख पाते। बनते भी हैं, दो चार दस साल आते हैं, धारणा नियम पर चलते हैं, फिर कोई माया का ऐसा तूफान आता है और उस तूफान का कारण है हम आत्माओं का गलत लोगों के साथ संग। अगर हमारा संग गलत होगा तो फिर हम सदा के लिए बाबा के बन के नहीं रह सकते। इसलिए बाबा के हर बच्चे को इस बात पर अटेंशन देना, मेरा संग कभी गलत ना। गलत बातें करने वाले, गलत बातें सुनाने वाले, उनसे दूरी रखना आवश्यक है। शिव बाबा इस भारत को शिवालय बनाते हैं, तो बच्चों को भी पुरुषार्थ करना चाहिए। ये बेहद का बाबा बहुत मीठा बाबा। अब ये बात अनुभव कीजिए, सचमुच मुझे लगता है बाबा बहुत मीठा है, या मैं मजबूरी से याद करती हूँ, हाँ बाबा को याद करना तो चाहिए, भगवान को याद करना तो चाहिए, थोड़ी शक्ति तो मिलती है। नहीं, बाबा ही मुझ आत्मा का सच्चा पिता है। उसको याद करने से, उसका संग करने से ही मुझे शक्ति मिलती है। ये बेहद का बाबा बहुत मीठा बाबा है। अगर सबको पता पड़ जाए तो ढेर के ढेर आ जाए। पढ़ाई चल ना सके, पढ़ाई में तो एकांत चाहिए। सुबह को कितनी शांति रहती है। हम अपने को आत्मा समझ बाप को याद करते हैं। याद के सिवाय, ध्यान देना, याद के सिवाय विकर्म विनाश कैसे होंगे? यही फुरना लगा हुआ है। बाबा ने कहा कि बाप तो बिल्कुल साधारण है, सन्यासी तो फिर भी घर बार छोड़ गेरू कफनी पहन लेते हैं, इनकी तो वही परवाह पहरवाइश है। शिव बाबा ब्रह्मा बाबा में आया, ब्रह्मा बाबा शिव बाबा का रथ बना, लेकिन बाबा का पहनना, रहन सहन, व्यवहार वो तो वैसे ही था साधारण। सिर्फ बाप ने प्रवेश किया और कोई फर्क नहीं। जैसे बाप बच्चों को प्यार से संभालते, पालन पोषण करते हैं, वैसे ये भी करते। कोई अहंकार की बात नहीं है, बिल्कुल साधारण चलते हैं। बाकी रहने के लिए मकान तो बनाना पड़े, वह भी साधारण। तुम्हें तो बेहद का बाप पढ़ाते हैं, बाप तो चुंबक है। मधुबन में भी आते हैं तो रहने को जगह तो सबको चाहिए ना। फिर कहते हैं बहन जी हमें ऐसे कमरे में रखो जहाँ दो ही हों, हाँ तीन हो चार हो तो रहना मुश्किल लगता है। तो बाबा कहते हैं बच्चे तुम्हें तो बेहद का बाप पढ़ाते हैं, बाप तो चुंबक है। विश्व में शांति अभी तो हो नहीं सकती, आपस में लड़ते रहते हैं, मौत तो सिर पर खड़ा है। ड्रामा अनुसार एक आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना, बाकी धर्मों का विनाश होना है। बाबा कहते तुम बच्चे यहाँ आए हैं किस लिए? स्वर्ग का वर्षा पाने। माया कहती है हम भी कम नहीं। सुना, माया भी चैलेंज देती है हमें। तो बच्चों को बहुत पुरुषार्थ करना चाहिए, सबको पैगाम देना है। अच्छे अच्छे पंडे बन बच्चे आते हैं रिफ्रेश होने लिए, ये भी ड्रामा में नूंद है। फिर भी आएंगे, इतने सब आए हैं, पता नहीं इन सबको फिर देखूंगा या नहीं। देखो ब्रह्मा बाबा भी कहता है बच्चे इतने सब आए हैं, फिर पता नहीं देखेंगे नहीं देखेंगे, ये सब ठहर सकेंगे वा नहीं। किस सेंस में कहा? ये नहीं कि मैं पता नहीं चला जाऊं या बच्चे मर जाएंगे, नहीं।
बाबा के अंत तक बन करके कौन रहेंगे? इस रेफरेंस में, इस रहस्य से बाबा ने कहा, फिर से सुनिए। अच्छे अच्छे पंडे बन बच्चे आते हैं रिफ्रेश होने लिए, ये भी ड्रामा में नूंद है, फिर भी आएंगे। इतने सब आए हैं, बाबा के आगे आए होंगे काफी बच्चे, पता नहीं इन सबको फिर देखूंगा या नहीं, ये सब ठहर सकेंगे वा नहीं। आए तो ढेर के ढेर, अभी भी अनुभव करते रहते हैं ना, कई आते हैं फिर चले जाते हैं। आए तो ढेर के ढेर, फिर आश्चर्यवत भागंती हो गए। लिखते हैं फिर बाबा को क्या लिखते हैं? लिखते हैं बाबा हम गिर गए। तो बाबा क्या कहेगा? अरे की कमाई चट कर दी, फिर इतना ऊंचा चढ़ नहीं सकते। ये है बड़े ते बड़ी अवज्ञा। पवित्रता का हमारा व्रत टूट जाए, ये है बड़े ते बड़ी अवज्ञा। वो लोग ऑर्डिनेंस निकालते हैं, फलाने टाइम पर कोई बाहर ना निकले नहीं तो शूट कर देंगे। हाँ, कहीं कर्फ्यू वगैरह लगता है तो कहते हैं ना बाहर ना निकलो। बाप भी कहते हैं, हमारे यहाँ कौन सा कर्फ्यू है। बाप भी कहते हैं विकार में गए तो शूट हो जाएंगे। भगवान का हुक्म है ना, कौन सा हुक्म है? पवित्र रहना है। तो कौन सा हुक्म है बच्चे? खबरदार रहना है। बाबा ने आज सतयुग के लिए कहा कि वहां कलेश आदि होता ही नहीं, आत्मा स्वतंत्र है। जिस समय पर आयु पूरी होती है तो शरीर छोड़ देती है, वहां काल होता नहीं। रावण ही नहीं तो फिर काल कहाँ से आएगा? ये रावण के दूत हैं, भगवान के नहीं। सुना, जो अनटाइमली डेथ हो जाती है, कहते हैं फलाने को काल खा गया, मर गया। सतयुग में ऐसे नहीं कहेंगे मर गया, क्योंकि वहां सब अपने समय पर जाते हैं। तो बाबा ने कहा यहाँ तो ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि ये सब रावण के दूत हैं, भगवान के नहीं। भगवान के बच्चे तो कैसे होते हैं? भगवान के बच्चे तो बहुत प्यारे हैं। बाप कभी बच्चों का दुख सहन कर न सके। ड्रामा अनुसार कल्प का, अब ये बात ध्यान से सुनना, ड्रामा अनुसार कल्प का तीन हिस्सा तुम सुख पाते हो। कई बार हम दूसरों को समझाते हैं ना, कहते हैं आधा कल्प माना सतयुग त्रेता सुख, द्वापर कलयुग दुख। इन प्रैक्टिकल बाबा कहते क्या है, भले हमारी कलाएं कम होती हैं, हम सतयुग में सोलह कला हैं, फिर त्रेता में नौ कला, फिर दो कला कम हो जाएगी तो चौदह कला, फिर द्वापर में आएंगे तो हमारी नौ कलाएं रह जाएंगी। कलयुग में बाबा कहता है नौ कला। तो बाबा कहता है ड्रामा अनुसार कल्प का तीन हिस्सा तुम सुख पाते, फिर भी इतना दुख नहीं होगा। द्वापर में भी इतना दुख नहीं होगा। कलयुग के अंत में भी आप देखेंगे बाबा के बच्चे जो हैं वो कोई ज्यादा दुखी नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत जो दुख है वो इसीलिए है कि हम भगवान के बन सके। बाप जो इतना सुख देते हैं तो उनकी श्रीमत पर चलना चाहिए। बाप की याद से विकर्म विनाश होंगे। जन्म जन्मांतर के पाप सिर पर हैं। तमो प्रधान से सतो प्रधान जरूर बनना है। बाकी पानी में स्नान करने से पावन कैसे होंगे? कहाँ चुल्लू पानी होगा तो उनको भी तीर्थ समझ झट स्नान कर लेंगे। मंदिरों में जाते हैं, तीर्थ यात्राओं में जाते हैं, कहीं छोटा सा भी तालाब बना हुआ होगा ना, उसमें भी जाके नहा लेंगे, सोचेंगे पावन बन गए। इसको कहा जाता है तमो प्रधान निश्चय। ये तुम्हारा है सतो प्रधान निश्चय। बाप समझाते हैं, इसमें डरने की बात ही नहीं। अब कोई हमें कहेगा कि पानी में नहाओ तो पावन बन जाएंगे, तो बाबा के बच्चे ऐसा समझेंगे? बाबा के बच्चे कहेंगे नहीं, आत्मा तो सूक्ष्म है। सूक्ष्म आत्मा को पावन बनने की विधि भी सूक्ष्म है। वो जानते हैं कि पानी से आत्मा पावन नहीं होगी, शरीर तो पावन हो सकता है, लेकिन आत्मा को पावन बनाने के लिए तो ज्ञान और योग की शक्ति चाहिए। बाप समझाते हैं, इसमें डरने की बात ही नहीं। वरदान, ज्ञान अमृत से क्या करो? ज्ञान अमृत से प्यासी आत्माओं की प्यास बुझाकर तृप्त करने वाली महान पुण्य आत्मा। आप देखेंगे आजकल अक्सर लोग कहते हैं ऐसे तो भगवान ने सब कुछ दिया है, पर पता नहीं थोड़ा खालीपन लगता है, है तो सब कुछ फिर भी मन नहीं लगता है। तो आत्मा को क्या चाहिए? आत्मा को तो आत्मा का भोजन चाहिए, आत्मा की शक्ति चाहिए। तो भौतिकता के रूप में से तो संपन्न है, लेकिन आत्मिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से संपन्नता न होने के कारण खालीपन महसूस होता। किसी प्यासे की प्यास बुझाना ये महान पुण्य है। जैसे पानी न मिले तो प्यास से तड़पते हैं, ऐसे ज्ञान अमृत न मिलने से आत्माएं दुख अशांति में तड़प रही हैं, तो उनको ज्ञान अमृत देकर प्यास बुझाने वाले बनो। जैसे भोजन खाने के लिए फुर्सत निकालते हो, क्योंकि आवश्यक है। हुँ? कभी कोई ये कहता है मुझे तो टाइम ही नहीं, मैं खाना कैसे खाऊं? हाँ, थोड़ा लेट तो हो सकता है, मान लो एक बजे खाना खाते हैं, आज हो सकता है दो तीन बज गया, लेकिन खाते तो हैं ना।
जैसे भोजन खाने के लिए फुर्सत निकालते हो क्योंकि आवश्यक है, इसलिए ये चांस लेना है, समय निकालना है। कौन सा चांस? खुद भी ज्ञान अमृत का सेवन करें और दूसरों को, अन्य आत्माओं को भी ज्ञान अमृत पिलाएं। इसलिए ये चांस लेना है, समय निकालना है, तब कहेंगे महान पुण्य आत्मा। स्लोगन, बीती को बिंदी लगाकर, पास्ट is past, बीती को बिंदी लगाकर हिम्मत से आगे बढ़ो तो बाप की मदद मिलती रहेगी। कोई भी बात हो जाती है, कोई घटना हो जाती है तो जल्दी से डिप्रेस हो जाते हैं, मेरे साथ ऐसा क्यों हो गया बाबा, ये क्या हुआ। नहीं, कोई बात हो भी गई, जैसे कोई गिर जाता है तो आप उसको क्या कहते हैं, आप गिरा रहे नहीं, आप कहते हैं अरे उठो उठो उठो। कोई बुजुर्ग भी गिर जाए, अब उठ नहीं पा रहा है तो लोग मदद करके उसको उठाते हैं ना, सहारा देते हैं ना, फिर देखते हैं कहीं हड्डी वगैरह टूटी तो नहीं, नहीं टूटी तो कहते हैं अरे बच गए, खुश रहो आप तो, मजे से जाओ। तो ऐसे ही बाबा भी कहते हैं बीती बातों को क्या करो। कईयों की आदत होती है बार बार मेरे साथ ऐसे हुआ, इसने ऐसे कहा, इसने ऐसे कहा, अच्छा मेरे साथ कल किसी ने बहुत गलत किया, अब मैं इसको एक महीना रिवाइज करती रहती हूँ तो क्या होगा, वो ठीक थोड़ी हो जाएगा। जो हो गया सो तो हो गया, फॉरगेट it. तो बाबा यही कहते हैं बीती को बिंदी लगाकर हिम्मत से आगे बढ़ो तो बाप की मदद मिलेगी। कुछ हो गया बाबा को सुना दो, बाबा ये हुआ ठीक नहीं हुआ, ठीक है, बाबा मेरी रक्षा करेगा, बाबा मुझे आगे बढ़ाएगा। तो इस तरह हिम्मत से चलना है। हिम्मत से चलेंगे तभी हम नई सतयुगी दुनिया में क्या करेंगे, ऊंच पद पा सकेंगे। ठीक है, ओम शांति।